नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं doctrine of pith and substance. तो दोस्तों चलिए जानते हैं क्या होता है। तो दोस्तों पिथ का मतलब होता है टाइटल और सब्सटेंस का मतलब होता है कंटेंट। तो इस डॉक्ट्रिन के माध्यम से अगर जुडिशियरी जुडिशियल रिव्यू के तहत किसी भी लॉ को जांचती है, अगर उसका एग्जामिन उसको करती है, तो देखती है क्या यह लॉ का टाइटल कंटेंट के साथ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अगर लॉ का टाइटल कंटेंट के साथ नहीं मिलेगा, अर्थात आपने टाइटल कुछ दे दिया, कंटेंट आपने कुछ लॉ का बना दिया, तो इस लॉ को इनवैलिड, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ऐसा क्यों, चलिए जानने की कोशिश करते हैं। तो इसका भी बैकग्राउंड जो है हम लोग आर्टिकल 246 में ट्रेस कर सकते हैं। आर्टिकल 246 बात करता है division of legislative power between the state and centre, अर्थात शक्तियों का विभाजन राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच में। ये तीन लिस्ट के माध्यम से किया जाता है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट पर कौन कानून बनाएगा? Central government. State list पे स्टेट गवर्नमेंट, कंकरेंट पे दोनों कानून बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमारे देश में फेडरलिज्म का प्रिंसिपल काम करता है, मतलब division of power between the levels of government, between the levels of government, central government, state government और लोकल गवर्नमेंट भी है, लेकिन हम लोग लोकल लेवल गवर्नमेंट को भी छोड़ देते हैं। तो इस तरह से फेडरलिज्म काम करता है। तो दोस्तों इसका उपयोग क्या है? अगर टाइटल के हिसाब से अगर कंटेंट नहीं है, if the title of the law is not matching according to the content of law, then this law should be declared invalid और अनकॉन्स्टिट्यूशनल बाय the judiciary. पर इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, इस चीज़ के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि डिफेंस जो है, डिफेंस यूनियन लिस्ट का सब्जेक्ट है। तो मान लीजिए डिफेंस पर सरकार ने कानून बनाया, टाइटल दिया, ठीक है हम डिफेंस पर कानून बना रहे हैं, लेकिन उस डिफेंस के कानून में टाइटल तो डिफेंस का है, पर जो कंटेंट है वह ऐसा वह ऐसा कंटेंट है जो कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने से है, उसके द्वारा लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया जाएगा। लेकिन लॉ एंड ऑर्डर तो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, अर्थात लॉ एंड ऑर्डर पर स्टेट गवर्नमेंट्स का अधिकार है इस पर कानून बनाने का। तो आपने डिफेंस टाइटल के अंदर में आपने कंटेंट किस चीज़ का डाल दिया? लॉ एंड ऑर्डर का, जो कि फेडरलिज्म के प्रिंसिपल का, जो कि division of power between the levels of government, ये जो प्रिंसिपल है इसका वायलेशन करता है। और इसीलिए अगर पिथ और सब्सटेंस अगर मैच नहीं करेगा तो कोई भी लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और इसका मेन रीजन है to protect the principle and essence of federalism. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। अगली हम लोग समझने का कोशिश करते हैं, अगला जो डॉक्ट्रिन इसी से रिलेटेड है। तो अगर पिथ और सब्सटेंस नहीं मिल रहा है, अगर पिथ और सब्सटेंस नहीं मिल रहा है तो उस समय फिर लागू होगा, मतलब पिथ एंड सब्सटेंस से ही रिलेटेड है doctrine of colour label legislation. जो कलर लेबल जो लेजिस्लेशन है उसी से रिलेटेड है, इसीलिए मैंने इन दोनों को एक ही वीडियो में कवर किया है। तो अगर आपका पिथ और सब्सटेंस नहीं मिल रहा है तो फिर जुडिशरी बोलेगी your pith is not matching to your substance, therefore this is a colourable legislation. मतलब doctrine of pith and substance के बाद क्या आता है? Doctrine of colourable legislation. और अगर पिथ एंड सब्सटेंस नहीं मिला और जुडिशरी ने बोल दिया कि ये कलर लेबल लेजिस्लेशन है, तो फिर जुडिशरी इसको स्टक डाउन कर देगी, इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देगी, इसे इनवैलिड डिक्लेयर कर देगी। तो दोस्तों यही कॉन्सेप्ट था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद दोस्तों।